हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स्थ की जो साइंस का चैप्टर नंबर फोर है, जिसका नाम है वस्तुओं के समूह बनाना। तो दोस्तों, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं हम। तो हमारा जो चैप्टर का नाम है वो है वस्तुओं के समूह बनाना। आप हर रोज़ की जो हमारी ज़िंदगी है उसमें आ, कुछ ना कुछ ऐसी वस्तु हैं जो आप देखते होंगे। कुछ वस्तुएँ लकड़ी से बनी होंगी, कुछ धातुओं से बनी होंगी, कुछ और चीज़ों से बनी होंगी, जैसे कि कपड़ा वगैरह रुई से बनता है, ठीक है। तो जैसे हमने देखा था कि भोजन भी हमारा अलग अलग तरह का होता है, भोजन में विविधता है, उसी तरह से जो हमारा कपड़ा है उसमें भी विविधता है, उसी तरह से जो हमारी वस्तुएँ हैं उनमें भी अलग अलग विविधता पाई जाती है। जैसे आप अपने डेली लाइफ में क्या देखते हैं, जैसे कुर्सियाँ, मेज, बैलगाड़ी या साइकिल या बर्तन वगैरह आप घर में देखते हो, पुस्तकें आप पढ़ते हो, कपड़े आप पहनते हो, खिलौनों से खेलते हैं बच्चे और पीते हैं जैसे पानी, या आप पत्थर वगैरह भी देखते हो, तो ये सारी क्या हैं हमारी वस्तुएँ। तो हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो यही है, हमारे चारों ओर की वस्तुएँ। तो हमारे चारों ओर क्या क्या वस्तुएँ हैं? हम अपने चारों ओर कुर्सियाँ, बैलगाड़ियाँ, साइकिलें, खाना पकाने के बर्तन, पुस्तकें, वस्त्र, खिलौने, जल, पत्थर तथा अन्य बहुत सी वस्तुएँ देखते हैं। अब जो ये वस्तुएँ हैं वो उनकी आकृति के हिसाब से, क्या वो गोल है, क्या वो रेक्टेंगुलर है, आयताकार है, तो उनके हिसाब से ये अलग अलग होती हैं या फिर इनके गुण अलग अलग होते हैं। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि अगर हमारे जो गिलास होते वो स्टील के ना होते हुए किसके होते, कपड़े के, तो क्या आपका पानी जो है उसमें टिक जाता? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो पाता, जो पानी है वो नीचे से निकल जाता। तो हमारे गिलास जो है वो मेटल के ही बने होते हैं, इसलिए क्योंकि उसमें पानी आसानी से रुक जाता है। तो अलग अलग हर एक चीज़ के गुण हैं। अब अगर हम आकृति के हिसाब से देखें तो आकृति के हिसाब से हमें कुछ, जैसे गोल चीज़ अगर हम देखें तो गोल वस्तुएं हमारे पास क्या-क्या हो सकती हैं। आपने देखा होगा कुछ फ्रूट्स भी हमारे गोल्स होते हैं, कुछ गेंद वगैरह जैसे फुटबॉल, यहाँ पर देखो एग्जांपल दिया हमें, रबड़ की गेंद, फुटबॉल, कंचे, ये सभी क्या हैं, गोल होते हैं। अगर खाने की बात करें तो खाने में सेब, संतरे, ठीक है, और जैसे जिसमें पानी भर कर भी रखा जाता है जैसे कि घड़ा, ये सभी क्या हैं, गोल वस्तुएं।
तो हम उनको उनकी आकृति के हिसाब से और उनके गुण के हिसाब से भी अलग कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम अगर कुछ प्लास्टिक से बनी हुई वस्तुओं की बात करें तो प्लास्टिक से बनी हुई वस्तुओं के हम क्या देखते हैं? खिलौने, बाल्टियाँ, लंच बॉक्स, ठीक है, पाइप वगैरह, ये सभी क्या हैं? प्लास्टिक से बनी हुई वस्तुएँ, ठीक है। फिर अगर हम कांच से बनी हुई वस्तुएँ देखें तो कांच से बनी हुई वस्तुएँ क्या हो सकती हैं? जैसे हमारे पास क्या होता है, कंच के गिलास, कंच की कंच की कटोरियाँ, ये सभी क्या हैं? हमारे अलग अलग तरह की वस्तुएँ। तो हमारे पास वस्तु वस्तुएँ जो हैं वो किस किस तरह से, किस किस चीज़ से बनी हो सकती हैं? कांच से, धातुओं से, प्लास्टिक से, लकड़ी से, रुई से, कागज़ से, ठीक है, इन सभी चीज़ से ये मिलके बनी हो सकती हैं और मिट्टी से भी, ठीक है। तो अब हमारे पास जो हमारी क्रियाकलाप हैं ये दो, उनमें हमें क्या बताया गया है कि जैसे हमने पहले क्या देखा कि कोई वस्तु है वो किस चीज़ से बनी होगी, तो हम उसके हिसाब से इसको अलग कर सकते हैं। जैसे प्लेट दिखाया है यहाँ पर किससे बनी होगी, कांच से भी बनी हो सकती है, प्लास्टिक से भी और इस्पात से भी। पेन किससे बना हो सकता है, ये प्लास्टिक का भी हो सकता है, धातु का भी हो सकता है। उसी तरह से लकड़ी से क्या बनी हो सकती हैं, कुर्सी, मेज, हल, बैलगाड़ी, इस तरह की चीज़ें। कागज़ से क्या बना हो सकता है, पुस्तकें, नोटबुक, समाचार पत्र, ठीक है, खिलौने भी। उसी तरह प्लास्टिक वगैरह से भी क्या बन सकता है, खिलौने, टिफ़िन बॉक्स, इस तरह से बहुत चीज़ें बन सकती हैं। रुई से हमारा कपड़ा बन सकता है, चमड़े से हमारे जूते वगैरह बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये सीखना था। अब हम जो पदार्थ है या वस्तुएँ हैं उनको उनके गुण के हिसाब से पढ़ेंगे। तो हमारे पास गुण अलग अलग हो सकते हैं। एक तो उनके अपीयरेंस के हिसाब से, अपीयरेंस मतलब होता है कि आप उनकी दिखावट के हिसाब से उनको अलग कर सकते हो कि वो दिखने में कैसी हैं, ठीक है। तो देखिए हम, हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो यही है, दिखावट के हिसाब से हम अलग अलग तरह से बांट सकते हैं। तो दिखावट का मतलब है कि क्या वो वस्तुएँ चमक दिखाती हैं, ठीक है, या चमक नहीं दिखाती हैं, तो उसके हिसाब से हम उनको अलग कर सकते हैं। तो देखिए ज़्यादातर तो जो हमारी धातुएँ होती हैं जैसे तांबा, एल्यूमिनियम, लोहा, ये सभी क्या हैं, धातुएँ। ये क्या कर सकती हैं, चमक दिखा सकती हैं। लेकिन अगर हम लकड़ी की बात करें तो लकड़ी चमक नहीं दिखाती। तो हम इस हिसाब से इनको अलग करेंगे कि जो तो चमक दिखाती हैं उनको अलग कर देंगे, जो चमक नहीं दिखाती हैं उनको अलग कर देंगे। इसको आप बोलते हैं अपीयरेंस, और चमक को इंग्लिश में बोलते हैं लस्टर, ठीक है।
तो आप किसी चीज़ के लस्टर का पता कैसे लगा सकते हो, यानी चमक का पता कैसे लगा सकते हो? आप क्या कीजिए, उस चीज़ को लीजिए और उसको दो टुकड़ों में बांट दीजिए। अब जो उसके किनारे होंगे आपने उनको ढंग से देखना है, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है। देखिए इसको काट दिया यहाँ से, और अब देखिए यहाँ पर क्या आपको चमक जो है वो दिखाई दे रही है। यहाँ पे क्या है, लस्टर शो हो रहा है। तो इस तरह की जो चीज़ होंगी वो क्या होंगी, मेटल्स, क्योंकि ज़्यादातर जो मेटल्स होती हैं यानी धातुएं होती हैं वो क्या शो करती हैं, चमक। तो इसको हम कह सकते हैं कि ये क्या शो कर रही हैं हिंदी में, द्युति, और इंग्लिश में बोलते हैं लस्टर। ठीक है, तो हमारे पास दो तरह की चीज़ें होती हैं दिखावट के हिसाब से, द्युतिवान और द्युतिहीन। द्युतिवान वो होंगी जो चमक शो करेंगे और द्युतिहीन जो चमक शो नहीं करेगी, यानी कि जो चमक नहीं दिखाएंगी। तो जैसे हमारे पास पदार्थ जिनमें इस प्रकार की द्युति होती है, यानी जिसमें चमक होती है, वे प्राय धातु होती हैं। लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम तथा सोना धातुओं के उदाहरण हैं। कुछ धातुएं बहुधा अपनी चमक खो देती हैं और द्युतिहीन दिखाई देने लगती हैं। ऐसा उन पर वायु तथा नमी की अभिक्रियाओं के कारण होता है। जैसे लोहा जो है उस पर जंग लग जाता है, ब्राउन रेड ब्राउन कलर का, और जैसे चांदी है उस पर काले रंग का लग जाता है जंग। तो ये अपनी चमक टाइम के टाइम के हिसाब से खो देती हैं। अब अगला जो हमारे पास आता है वो आता है विलय और अविलय, मतलब कि ये पानी में घुल सकती हैं या नहीं घुल सकती हैं। विलय मतलब जो पानी में घुल जाती हैं वस्तुएं, अविलय मतलब जो पानी में नहीं घुल सकती। तो देखिए हमारे पास कुछ पदार्थ होते हैं जैसे चीनी, नमक, चौक पाउडर, बालू, लकड़ी के बुरादे, ठीक है, ये हम ले लेंगे। ये हमारा क्रियाकलाप है। हम इनको पानी में डाल कर देखेंगे, जो तो घुल जाएंगी वो क्या हो जाएंगी, विलय, और जो नहीं घुल पाएंगी वो क्या हो जाएंगी, अविलय। जैसे चीनी आप यूज़ करते हो घरों में और नींबू पानी भी बनाते हो तो आप चीनी डालते हो कई बार उसमें तो घुल जाती है आसानी से। और भी आप बहुत सारी चीज़ें बनाते हो चीनी से तो चीनी भी घुल जाता है, नमक भी घुल जाता है, ठीक है। तो ये तो क्या हो गए, विलय। लेकिन चाक पाउडर जो है वो पानी में नहीं घुलता, और बालू भी जो है वो पानी में नहीं घुलता, और लकड़ी का जो बुरादा है वो भी पानी में नहीं घुलता। तो ये क्या हो जाएंगे, अविलय। अब हमारे पास अलग तरह के वस्तु हैं जो हम किसके हिसाब से निकाल सकते हैं, कठोरता के हिसाब से। तो कठोरता मतलब कि जब आप किसी वस्तु को अपने दोनों हाथों से दबाओगे, अगर तो वो दब जाती है पूरी तरह से, तब तो वो क्या है, कठोर नहीं है। अगर वो पूरी तरह से नहीं दब पाती तो वो क्या है, कठोर। तो इस तरह से आप उसे पहचान सकते हो। तो हमारे पास जो भी मेटल हैं, पत्थर हैं, ये सारी चीज़ें कैसी हैं, कठोर, क्योंकि इनको जब हम दबाएंगे, जैसे पत्थर के टुकड़े को आप दबा कर देखोगे तो वो आपसे नहीं दबने वाला। तो इस तरह की चीज़ें क्या हैं, कठोर। और जो आपके हाथों से आसानी से दब जाती हैं उन्हें हम क्या कह देंगे, कोमल। ठीक है, वे पदार्थ जिन्हें आसानी से संपीड़ित किया अथवा खरोंचा जा सकता है कोमल पदार्थ कहलाते हैं, जबकि अन्य पदार्थ जिन्हें संपीड़ित करना कठिन होता है कठोर पदार्थ कहलाते हैं। संपीड़ित करना मतलब जिनको आप कंप्रेस नहीं कर सकते, यानी दबा नहीं सकते दोनों हाथों का इस्तेमाल करके। अब जैसे उदाहरण के लिए हम इस्तेमाल करें तो रुई, स्पंज, ये क्या है, कोमल, लेकिन लकड़ी और पत्थर वगैरह की चीज़ें देखें तो वो क्या है, कठोर। ठीक है, अब यहाँ हम विलय की जो व्याख्या है वो देख लेते हैं। कुछ पदार्थ जल में पूर्णतः घुल जाते हैं, उन्हें हम क्या कह देते हैं, ये पदार्थ जल में विलय हैं। और जो नहीं घुल पाते, मिश्रित नहीं हो पाते, उन्हें क्या कहेंगे, अविलय पदार्थ। ठीक है, अब हमारे पास जो अगला तरीका है वस्तुओं को अलग करने का, वो है वस्तुएं जल में तैर अथवा डूब सकती हैं। ठीक है, जौन सी वस्तुएं तैर सकती हैं उनको हम अलग कर लेंगे पानी में, और जौन सी वस्तुएं डूब सकती हैं उन्हें हम अलग कर लेंगे। ठीक है, तो इसको हम अब इस हिसाब से देखने वाले हैं। तो देखिए, आपके पास कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि पत्ते, सूखे पत्ते होते हैं जो, ठीक है, क्या ये पानी में घुल पाएंगे? तो ये बिल्कुल भी पानी में, यानी कि ये पानी में डूब नहीं पाएंगे। सूखे पत्ते कभी भी पानी में नहीं डूब पाते। या फिर आप पॉलीथीन की, पॉलीथीन जो होती है हमारे पास, जैसे चिप्स वगैरह के पैकेट वाली जो पॉलीथीन होती है, उसको आप पानी पर रखोगे तो वो भी क्या होएंगी, पानी पे तैरने लग जाएंगी। क्यों? क्योंकि वो क्या है, हल्की वस्तुएं। तो हल्की वस्तुएं क्या है, पानी पर तैरने लग जाती हैं, और भारी वस्तुएं क्या हो जाएंगी, पानी में डूबने लग जाएंगी। तो सबसे बड़ा हमारे पास उदाहरण क्या था, पत्ते, सूखे पत्ते, तो वो क्या है, पानी पर तैरने लग जाएंगे।
पत्थर अगर आप यूज़ करोगे तो पत्थर को आप पानी में डालकर देखोगे तो पत्थर कहाँ चले जाएंगे, उस जिस भी आपने डिब्बे वगैरह में पानी को भर रखा होगा उसमें नीचे चले जाएंगे पत्थर। तो पत्थर भारी होते हैं तो इसलिए वो कहाँ चले जाएंगे, नीचे। तो ऐसी वस्तुएं जो पानी में डूब जाती हैं उनको हम अलग कर लेंगे और जो पानी में नहीं डूब सकती उन्हें अलग कर लेंगे। ठीक है, तो इस तरह से भी हम अलग कर सकते हैं। अगला हमारे पास आता है पारदर्शिता। अगला क्या आता है हमारे पास, पारदर्शिता। पारदर्शिता मतलब क्या होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें से हम आसानी से आर पार देख सकते हैं। तो वो वस्तुएं कैसी होंगी, मतलब वो वस्तुएं कैसी होंगी, ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शिक या पारदर्शी भी आप इसे कह सकते हो। और वो वस्तुएं जिनमें से हम आसानी से आर पार नहीं देख सकते उन्हें क्या कहेंगे, अपारदर्शी। तो देखिए हमारे पास जल है, कांच है, कांच से बनी हुई जो चीज़ें हैं उनमें से हम क्या कर सकते हैं, आसानी से आर पार देख सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे लकड़ी, मेटल, पत्थर, इनमें से क्या हम आर पार देख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं देख सकते। तो उन्हें हम क्या कह देंगे, अपारदर्शी वस्तुएं। उन पदार्थों अथवा सामग्रियों जिनसे होकर वस्तुओं को देखा जा सकता है उन्हें पारदर्शी कहते हैं। जैसे कांच, जल, वायु, कुछ प्लास्टिक पारदर्शी पदार्थों के उदाहरण हैं। उसी तरह से इसके विपरीत कुछ ऐसे पदार्थ भी हैं जिनमें से होकर आप वस्तुओं को नहीं देख सकते, इन पदार्थों को अपारदर्शी कहते हैं। जैसे लकड़ी के बॉक्स, गत्ते के डिब्बे, धातु के पात्र। ठीक है, तो इनमें से आप आर पार नहीं देख सकते, यानी कि इनमें से होकर नहीं देख सकते। देखिए यहाँ पर हमें ये दिखा रहे हैं कि किन में से आप आर पार देख सकते हो और किन में से आर पार नहीं देख सकते हो। तो ये क्या है, बिल्कुल अपारदर्शी, और ये क्या है हमारा पारदर्शी। और पारभासी किसको कहते हैं, जिनमें से हम देख तो सकते हैं लेकिन बिल्कुल थोड़ा सा। जैसे सबसे इसका बड़ा एग्जांपल है पॉलीथीन। तो पॉलीथीन में से हम देख तो सकते हैं लेकिन बिल्कुल भी साफ सुथरा नहीं देख सकते। तो ऐसी चीज़ें होती हैं पारभासी। देखिए यहाँ पर हमें बताया ऐसे पदार्थों जिनमें से होकर वस्तु को देख तो सकते हैं परंतु बहुत स्पष्ट नहीं देखा जा सकता, उन्हें पारभासी कहते हैं। तो हमारे जो पार्ट था उसमें हमने जो मेन चीज़ें थी वो यही सीखने वाली थी। अब हम इसका ब्रीफ देख लेते हैं। देखिए हमारे चारों ओर की वस्तुएं अनेक प्रकार के पदार्थों से बनी हैं। ठीक है, किसी दिए गए पदार्थ का उपयोग बहुत सी वस्तुओं के निर्माण में किया जा सकता है।
विभिन्न प्रकार के पदार्थों के गुण भिन्न भिन्न होते हैं। कुछ पदार्थ दिखावट में चमकदार होते हैं जबकि अन्य नहीं होते। कुछ खुरदरे होते हैं तो कुछ अन्य चिकने। इसी प्रकार कुछ पदार्थ स्पर्श करने पर कठोर लगते हैं तो कुछ अन्य कोमल लगते हैं। कुछ पदार्थ जल में विलय हैं जबकि कुछ अविलय हैं। कुछ पदार्थ जैसे कांच पारदर्शी होते हैं तथा कुछ जैसे लकड़ी एवं धातुएँ अपारदर्शी होते हैं। कुछ पदार्थ पारभासी होते हैं। पदार्थों को उनके गुण के अस, के समानताओं तथा विभिन्नताओं के आधार पर समूहों में बांटा जाता है। तो ये हम अभी देख ही चुके हैं। अब हमारे पास क्या है यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस। लकड़ी से बनाई जाने वाली जा सकने वाली पांच वस्तुओं के नाम लिखिए। तो ये आप, आप डेली लाइफ में देखते हो, जैसे मेज, कुर्सी हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, खिड़की, दरवाजे, आप यहाँ पर लिख सकते हो। निम्नलिखित में से चमकदार पदार्थों का चयन कीजिए। कांच की प्याली, प्लास्टिक का खिलौना, स्टील का चम्मच, सूती कमीज। तो इसका आंसर हो जाएगा स्टील का चम्मच और कांच की प्याली, क्योंकि इनमें से ये क्या करेंगे, चमक दिखाएंगे। निम्नलिखित वस्तुओं का मिलान उन पदार्थों से कीजिए जिन जिनसे उन्हें बनाया जा सकता है। तो देखिए, पुस्तक कागज़ से बनी होगी, गिलास कांच का बना होगा, कुर्सी लकड़ी की बनी होगी, खिलौना प्लास्टिक का बना होगा और जूता चमड़े का बना होगा। और जो हमारा गिलास है वो कांच का भी हो सकता है और प्लास्टिक का भी हो सकता है वैसे तो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम जो करने वाले हैं वो क्या करेंगे, सिर्फ गिलास को कांच का ही मानकर चलेंगे। अब अगला हम देख लेते हैं क्वेश्चन, सत्य अथवा असत्य। पत्थर पारदर्शी होता है जबकि कांच अपारदर्शी होता है, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होता। तो पहला क्या हो जाएगा, गलत। नोटबुक में धुती होती है जबकि रबड़ में नहीं होती, क्या ऐसा होता है? ये भी गलत हो जाएगा। क्या नोटबुक धुती शो करती है? नहीं करती है। चौक जल में विलीन हो जाता है, ये भी क्या है हमारा, गलत हो जाएगा। लकड़ी का टुकड़ा टुकड़ा जल पर तैरता है तो ये सही हो जाएगा। चीनी जल में विलीन नहीं होती, ये गलत हो जाएगा। तेल जल के साथ मिश्रणीय है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि तेल जो है वो पानी पर तैरने लग जाता है, ये इसमें मिक्स नहीं होता। बालू जल में निसादित हो जाता है तो ये बिल्कुल सही है। सिरका जल में विलीन हो जाता है, ये भी बिल्कुल सही है।
अगला हमारा है, नीचे कुछ वस्तुओं तथा पदार्थों के नाम दिए गए हैं, इनको इस प्रकार समूहित कीजिए, गोल आकृति तथा अन्य आकृति और खाद्य तथा अखाद्य। तो इनको हम आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो जो इसमें से गोल शेप की हैं वो क्या होंगी? बास्केटबॉल, संतरा, और क्या हो सकता है ग्लोब, और क्या होगा एप्पल यानी सेब, और क्या हो जाएगा मिट्टी का घड़ा। और अन्य आकृति क्या हो जाएंगी? जल और चीनी। फिर खाद्य तथा अखाद्य में, खाद्य में क्या चला जाएगा? जल, संतरा, चीनी, सेब। और अखाद्य में क्या चला जाएगा? बास्केटबॉल, ग्लोब, मिट्टी का घड़ा। ठीक है, तो इस तरह से हम इन्हें कर सकते हैं। अगला हमारे पास है जल में तैरने वाली जिन वस्तुओं को आप जानते हैं उनकी सूची बनाइए, जांच कीजिए और देखिए क्या वे तेल अथवा मिट्टी के तेल पर तैरती हैं। तो जल, जो हमारा जल है उस पर तैरने वाली जो वस्तुएं हैं वो बहुत सारी हैं, जैसे मिट कह सकते हो आप लकड़ी का टुकड़ा और कागज़, गुब्बारा, ये सारे क्या हैं तैरने वाली वस्तुएं हैं। और क्या हो सकता है? प्लास्टिक की बोतल और किश्ती आप लगा सकते हो, ये सारी क्या हैं पा, पानी पर तैरने वाली। ये चीज़ें जो हैं जल पर नहीं तैर सकती। सिर्फ बैलून को छोड़कर जो है और भी कोई तेल और मिट्टी के तेल पर नहीं तैर सकती। अब इनमें से हमें जो मेल न खाने वाला होगा वो अलग देखना है। तो कुर्सी, पलंग, मेज, अलमारी, बच्चा, तो बच्चा क्या है अलग, बाकी सभी क्या है लकड़ी से बनी हुई चीज़ें। गुलाब, चमेली, नाव, गेंदा, कमल, देखिए बाकी सब फूल हैं और नाव अलग है। एल्यूमिनियम, आयरन, तांबा, चांदी, रेत, ये सभी क्या है मेटल्स और रेत क्या है अलग। चीनी, नमक, रेत, कॉपर सल्फेट। अब इसमें क्या है हमारा जो सैंड है वो अलग है, बाकी जो हमारे बचे हैं वो सभी क्या हैं क्रिस्टल की फॉर्म्स में हैं। क्रिस्टल यानी इस तरह से। तो ये आपका चैप्टर ख़त्म होता है। Thanks for watching my video.